Hello friends, I am Ishwar Sanoria. दोस्तों, आज की इस क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं basic spoken English and basic level की जो वोकेबलरी है, वर्ड पावर है, उससे रिलेटेड ये क्लास है। आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं फैमिली से रिलेटेड वर्ड्स कि हमें फैमिली से रिलेटेड किन किन शब्दों की ज़रूरत जनरली बेसिक लेवल पर होती है। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की क्लास। यहाँ पर हम आज की क्लास में कुछ चीज़ों को टारगेट करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे काइंड ऑफ फैमिली यानी फैमिली के क्या प्रकार होते हैं, नंबर ऑफ पीपल बताना सीखेंगे, फैमिली के सदस्यों की संख्या किस तरह से बताना है, रिलेशन नेम ऑफ फैमिली, कुछ बेसिक लेवल के वर्ड होंगे जिनमें हम फैमिली के रिलेशन नेम को याद करेंगे, फिर जॉब ऑफ फैमिली, परिवार के सदस्यों के जॉब, और हाउ आर दे, उनके जो क्वालिटीज़ हैं, उनके जो गुण हैं, उनको भी हम साथ में बताना सीखेंगे। यहाँ पर शुरुआत करने से पहले हम देखते हैं कुछ बेसिक वर्ड हैं जिनके बारे में हमें आइडिया होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों हम जानते ही हैं कि बिना वोकेबलरी के, बिना वर्ड पावर के कोई भी लैंग्वेज को नहीं बोला जा सकता। तो कुछ शब्दों की हम बेसिक लेवल पर जानकारी कर लेते हैं। सबसे पहले आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक वर्ड है स्मॉल फैमिली और उसके बाद है बिग फैमिली। बड़े सिंपल से वर्ड हैं ये। स्मॉल फैमिली यानी होता है छोटा परिवार, बिग फैमिली का अर्थ है बड़ा परिवार। इसके बाद है फिर सिंगल फैमिली, सिंगल फैमिली। तो दोस्तों कुछ शब्द हैं ये, सिंगल फैमिली, फिर है न्यूक्लियर फैमिली और इमीडिएट फैमिली। तीन शब्द हैं ये, सिंगल फैमिली, न्यूक्लियर फैमिली और इमीडिएट फैमिली। इन तीनों शब्दों का अर्थ होता है एकल परिवार, यानी ऐसे परिवार जिनमें सिर्फ माता पिता और उनके बच्चे हों, यानी पति पत्नी और उनके जो बच्चे हैं वो रहते हैं, तो उस परिवार को सिंगल फैमिली, न्यूक्लियर फैमिली या फिर इमीडिएट फैमिली कहा जाता है। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट जॉइंट फैमिली और एक और है एक्सटेंडेड फैमिली। जॉइंट फैमिली या एक्सटेंडेड फैमिली का अर्थ ये है संयुक्त परिवार, ऐसा परिवार जिसमें कि पति पत्नी, उनके बच्चे और दादा दादी, चाचा चाची, इस तरह के यानी परिवार के जो सभी सदस्य जहाँ साथ में रहते हों, उस परिवार को जॉइंट फैमिली या फिर एक्सटेंडेड फैमिली कहा जाता है। नेक्स्ट है वन पेरेंट फैमिली या सिंगल पेरेंट फैमिली। ये दोनों भी एक दूसरे के सिनोनिम्स वर्ड हैं। इन दोनों का अर्थ है ऐसा परिवार जिनमें सिर्फ पेरेंट्स में से यानी माता या पिता में से केवल एक ही हो, ऐसी फैमिली को वन पेरेंट फैमिली या फिर सिंगल पेरेंट फैमिली कहा जाता है। नेक्स्ट है रॉयल फैमिली। रॉयल फैमिली का अर्थ है ऐसा परिवार जो शाही परिवार होते हैं, राजा महाराजाओं के, नवाबों के जो परिवार होते हैं, उन परिवारों को रॉयल फैमिली कहा जाता है। या ऐसे परिवार जो बहुत धनी होते हैं, बहुत रिच होते हैं, तो उन फैमिलीज़ को रॉयल फैमिली के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये थे अपने फैमिली के प्रकार। आपको फैमिली के जो प्रकार हैं वो पता होना चाहिए। अब इन वर्ड्स को दोस्तों आप छोटे-छोटे सेंटेंस में प्रयोग करना शुरू करिए। देखिए जैसे आपको अगर ये कहना है कि उसका परिवार संयुक्त है, मतलब आप ये कहना चाहते हो कि उसके परिवार में आ, सब लोग मिलकर के एक साथ रहते हैं, पति पत्नी, उनके बच्चे, दादा दादी, चाचा चाची, तो इस प्रकार से आपको छोटे छोटे सेंटेंस बना के देखना चाहिए। पहला सेंटेंस जैसे हमने कहा he has a joint family, तो इसका अर्थ है कि उसका परिवार संयुक्त है। आपका परिवार मान लीजिए सिंगल है, आप अपने आप से पूछिए, अपने आप से तय करिए कि आपका परिवार में सिर्फ कौन-कौन रहते हैं। आपके माता-पिता और आप रहते हैं तो वो परिवार आपका सिंगल है। यदि आप अपने चाचा चाची, दादा दादी और पेरेंट्स के साथ में रहते हो तो वो फैमिली जो है जॉइंट फैमिली है। तो आपका जैसा भी परिवार है पहले आप वो बोलना सीखिए। अगर आपका परिवार सिंगल है तो आप कहिए I have a single family, I have a single family, या फिर I have an immediate family, she has a nuclear family, Rahul has an extended family. तो इसकी प्रैक्टिस आप करेंगे दोस्तों तो ये बहुत अच्छे से आ जाएगा। आपके जो फ्रेंड्स हैं, आपके जो कजिन्स हैं, उनके फैमिलीज़ के बारे में कुछ एक एक दो दो सेंटेंस बोल के देखें। जैसे अगर आपका फ्रेंड का नाम जो है राहुल है और आपको पता है कि उसका परिवार जो है संयुक्त परिवार है, बहुत सारे सदस्य उसके परिवार में रहते हैं, तो आप बोलिए Rahul has an extended family. इसी प्रकार से दोस्तों कंटिन्यू इसको हम करते हैं। देखिए बहुत बेसिक लेवल की ये क्लास है और इसमें आप जो है बिल्कुल आसानी से अपने परिवार के बारे में बताना सीख जाएंगे। यहाँ पर एक एग्जाम्पल ले लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर हम क्लास में बात करने वाले हैं, अपनी फैमिली के बारे में बताना सीखेंगे, फैमिली के सदस्यों की संख्या। मान लीजिए कि आपकी फैमिली में चार सदस्य हैं और वो चार सदस्य हैं आपके पेरेंट्स, आपका ब्रदर और आप लोग। तो आपको कैसे अपने फैमिली के बारे में बेसिक लेवल पर बोलने की शुरुआत करनी है। मान लीजिए कि आपका नाम यदि राहुल है तो आप यहाँ पर बोलना शुरू करेंगे। मान लीजिए आपका नाम राहुल है तो हमने कहा my name is Rahul, इस तरह से आप बोलना शुरू करेंगे। फिर आपका फैमिली मान लीजिए सिंगल फैमिली है तो आप कहिए I have a single family, इस तरह से कहेंगे। परिवार में कितने सदस्य हैं, चार लोग हैं, तो कहिए there are four people in my family. अब आप किसके साथ रहते हो, अपने पेरेंट्स, अपने ब्रदर के साथ में, तो आप बोलेंगे I live with my parents. यहाँ पर आप बोलेंगे I live with my parents and my brother, मैं अपने पेरेंट्स और अपने ब्रदर के साथ में रहता हूँ। आपके पेरेंट्स कैसे हैं उनके बारे में बोलिए। My parents are very good, my parents are very caring, my parents are very loving and caring people, my parents are very honest and hard working. यानी इस तरह से उनके कोई ना कोई क्वालिटी बताइए। आपके फादर का जॉब बताइए कि आपके फादर क्या करते हैं। मान लीजिए आपके फादर एक टीचर हैं तो आप बोलिए कि my father is a teacher and my mother is a housewife. यानी माँ का जो भी जॉब है आप बताइए। अगर वो टीचर हैं तो कहिए my mother is also a teacher. Doctor हैं तो कहिए my mother is a doctor, my mother is an engineer.
एंड माय ब्रदर इज़, और आपका भाई क्या करता है उसके बारे में बता सकते हैं। My brother is a doctor, my brother is an engineer, my brother is a student of B S C final year. यानी उसका जो भी काम करते हैं वो बताइए, वो कैसा है उसके बारे में बोलिए। He is a good boy, he is a very nice boy, he is very hard working, he is very talented, I like my family. तो दोस्तों ये जो ब्लैंक स्पेस हैं इनको फिलअप करते जाइए और बहुत आसानी से इन सेंटेंस को बोलते जाइए। नेक्स्ट एक्सरसाइज में हम देखेंगे यहाँ पर फैमिली से रिलेटेड कुछ बेसिक एक्सरसाइज हैं। मान लीजिए कि विनोद नाम का एक व्यक्ति है और उसको अपने फैमिली को प्रेजेंट करना है किसी के सामने, तो वो इस प्रकार से अपने आप को कह सकता है। Hello friends, I am Vinod, I have a single family, there are four people in my family, I live with my parents and younger sister Neetu, my parents are very good, Neetu is very smart and I like my family. तो दोस्तों यहाँ पर विनोद ने ये बताया कि उसका परिवार जो है सिंगल फैमिली है, उसके परिवार में फोर पीपल यानी चार लोग हैं और उसके जो पेरेंट्स हैं और उसकी जो सिस्टर है नीतू उनके साथ में वो रहता है और उसके जो पेरेंट्स हैं बहुत अच्छे हैं। तो ये बहुत आसानी से उसने अपनी फैमिली के बारे में इन शब्दों का प्रयोग करके बताया। एक और एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों यहाँ पर। मान लीजिए राहुल के बारे में हम बोलते हैं। सपोज़ कीजिए राहुल आपका दोस्त है, उसका परिवार एक संयुक्त परिवार के रूप में रहता है, उसके परिवार में सात सदस्य हैं, तो कैसे हम उसके परिवार के बारे में बोल सकते हैं। देखिए, Rahul is my best friend, he has a joint family, यानी हमने यहाँ पर ये बताया कि उसका परिवार किस प्रकार का है। There are seven people in his family, उसके परिवार में सात लोग हैं। He lives with his parents, grandparents and two siblings, वह अपने पेरेंट्स के साथ में, ग्रैंड पेरेंट्स के साथ में और टू सिबलिंग्स, सिबलिंग्स यानी होता है जो हमारे सगे भाई बहन होते हैं उनको सिबलिंग्स कहते हैं, यानी अपने दो सगे भाई बहनों के साथ में रहता है। तो दो उसके पेरेंट्स, दो उसके ग्रैंड पेरेंट्स और दो भाई बहन और एक राहुल, कुल मिलाकर हो गए सात सदस्य। All people in his family are very loving and caring, उसकी फैमिली के सारे लोग बहुत लविंग एंड केयरिंग हैं। He likes his family very much, वह अपने परिवार को बहुत पसंद करता है। सो, इस प्रकार से दोस्तों आप अपने फैमिली के बारे में और अपने दोस्तों की फैमिलीज़ के बारे में कुछ बेसिक लेवल के बहुत छोटे-छोटे सेंटेंस बोलेंगे तो आपको अपनी फैमिली को प्रेजेंट करना बहुत आसानी से आ जाएगा। एक लास्ट एक्सरसाइज है दोस्तों इस सीरीज की, यहाँ पर हम बात करते हैं। देखिए सीमा मान लीजिए कि आपकी क्लासमेट है और उसका परिवार जो है एक एकल परिवार है, यानी वह अपने माता-पिता के साथ अपने घर में रहती है और उसका बड़ा भाई उसके साथ में रहता है, तो उसकी फैमिली को आप बहुत आसान शब्दों में इस तरह से आप प्रेजेंट कर सकते हैं। You can say Seema is my classmate, Seema मेरी क्लासमेट है। She has a nuclear family, उसका एक न्यूक्लियर फैमिली है, मीन्स कि वो एक एकल परिवार में रहती है, आप यहाँ पर कह सकते हैं। She has a single family, ऐसा भी आप बोल सकते हैं। She has a Immediate family. She lives with her parents and elder brother. वह अपने पेरेंट्स और एल्डर ब्रदर के साथ रहती है। Her family is very good. उसका परिवार बहुत अच्छा है। She likes her family very much. उसे अपना परिवार बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इस प्रकार से दोस्तों बहुत आसानी से हम अपनी फैमिली के बारे में चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। इन एक्सरसाइज को दोस्तों आप वो अपनी डायरी में नोट कर लीजिए और साथ में जो है इन एक्सरसाइज से मिलते जुलते कुछ बेसिक लेवल के सेंटेंस बना बना कर आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत आसानी से आप बेसिक लेवल पर अपने फैमिली को प्रेजेंट करना सीख जाएंगे। तो दोस्तों आपको ये क्लास कैसी लगी? मिलते हैं अगली क्लास में कुछ नई वोकेबलरी के साथ में, नए वर्ड के साथ में। कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे की वीडियो आपको बहुत आसानी से मिल सकें। Thank you very much.